नमस्कार दोस्तों मैं रूद्र एक बार फिर आप सबके सामने आया हूँ आज के दो इंपोर्टेंट वर्ड लेके जैसा कि मैं आपको रेगलर बेसिस पे पर डे दो इंपोर्टेंट वर्ड प्रोइड कराता हूँ जिसके आपको एंटो और साइनो मैं आपको याद कराता कि अगर आप किसी की competitive zone में बैठें तो इसमें से आपको कुछ expected endosign हो आपको मिल जाएं तो आज का जो मेरा पहला word है वो है आपका extremist अब extremist से पहले तो बात करेंगी pronunciation इसकी कैसे होती है इसकी pronunciation होते है एक्स्ट्री दैन मिस्ट तो इन दोनों के combination से जो word form होता है वो बनता है extremist ठीक है अब extremist क्या है extremist एक kind of noun है ठीक है और अगर अब हमें exam में पुछा जाता है कि आप extremist के synonyms बताओ signo बताओ तो हम क्या-क्या बता सकते हैं जो पहला आपका signo होगा fanatic, secretarian, radical, fundamentalist, militant, partisan, activist ठीक है अब इसके opposite term पे आते हैं कि अगर इस extremist का opposite हो तो उसे हम क्या बोलेंगे उसे हम बोल सकते हैं moderate ठीक है तो अगर हम यह जानना चाहें कि इसकी अगर normal way में अगर इसकी meaning जानना चाहें कि extremist term को normal अपनी भाशा में हम क्या बोल सकते हैं तो हम इसे बोल सकते हैं कि ऐसी चीजें जो कि extreme हो जो कि आपकी fundamental हो जो कि आपके चीजों में काफी complex हो तो उसे हम क्या कह सकते हैं कि वो एक extremist thing है और उसका antonymus जो होगा वो moderate होगा यानी normal होगा अब हम इसके example पर आते हैं जिसके तो हम आपको इस word को समझा सकते हैं If you describe someone as an extremist तो जैसा कि आपने इसमें extremist और extreme method method का sense सुना होगा तो आपको समझ में आ क्या होगा कि इसमें extreme का मतलब होता है कि अगर हम किसी चीजों को एक next level पे ले जाते हैं, एक high level पे ले जाते हैं, complex level पे ले जाते हैं तो हम उसे एक extreme point कह सकते हैं वह हमारा एक extreme point होगा तो यह आज का हमारा पहला वर्ड था, जो हमारा आज का दूसरा वर्ड है वो है फिलिप, पहले तो यह जानते हैं कि यह फिलिप किस कॉंबिनेशन ओफ वर्ड से बना है, फिलिप का कॉंबिनेशन है फिल प्लस इप, तो यह आपका बन जाता है फिलिप, ठीक है, अब फिलि के synonyms लिखो, तो हम फिलिप के synonyms क्या-क्या बता सकते हैं, फिलिप का जो synonyms होगा, वो होगा stimulus, stimulus का मींस यह होता है कि जो चीजे by root, जो चीजे root से जुड़ी ही होती है, वो एक stimulus kind of thing होता है, आप उसे बता सकते हो, boost, encouragement, incentive, impetious, motivation, tonic, uplift, supper, तो यह क्या होंगे, यह फिलिप के synonyms होंगे, और अगर हम antonyms पे जाएं, तो फिलिप के antonyms कौन-कौन से होंगे, जैसा कि आपको पता है कि antonyms का means होता है, जो भी similar words है, उनका opposite term जो होता है, वो से समझ में आके होगे कि फिलिप किस टाइप का term है, ठीक है, और अगर हम आपको इसके example के थूँ समझाएं, कि अगर इसको sentence में use करना है, तो आप कैसे करोगे, the athletics win provided a much needed फिलिप for a national pride, अब इस term में फिलिप का sense यह बन रहा है कि अगर एक athlete का win, उसके लिए, उसके career के लिए boost है, उसके career के लिए encouragement है, उसके लिए एक kind of incentive है, जिसके through ओ अपने career को boost कर सकता है, फिलिप कर सकता है और यह एक nation का pride हो जाएगा, ठीक है, तो यह आज के हमारे दो important words है, अगर आप चाहते हैं कि आपको हमेशा इस channel पर आपको update मिलते रहे हैं, तो आप please इसको subscribe करना मत भूलिएगा, thanks for watching, that's all.